अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं कच्चे कीमे के चिकन के कबाब। बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन का कीमा। मैंने अच्छे से धो के छन्नी के ऊपर आधे पौने घंटे के लिए नितारने रहने दिया था। उसके बाद मैंने हल्का सा निचोड़ लिया इसे, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का निचोड़ा, और जो पानी था उसे स्क्वीज़ करने के बाद मैंने ब्लेंडर में डाल के हल्का ब्लेंड कर लिया, क्योंकि मेरे जो ये जो चिकन कीमा था ना वो थोड़े से मोटे मोटे थे। अगर आपका पतला यानी कि मशीन का कीमा हो और बारीक पिसा हुआ हो तो आपको ये ब्लेंड करने की ज़रूरत नहीं है। कीमे को मैंने एक बड़े से बाउल में डाल दिया। इसमें ये दो हरी मिर्चियों को मैंने कूट लिया है, आप ज़्यादा भी हरी मिर्चियों को कूट सकते हैं। दो हरी मिर्चियाँ कूटी हुई मैंने डाल दी इसके अंदर। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। मैंने एक छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दिया है, हल्का ऊपर भी डाला है। एक नींबू का रस भी डाल दीजिए। ये दो मीडियम साइज़ की प्याज है, मैंने छूंदा की है, बारीक कटी हुई है, और इसका जो पानी था वो भी अच्छा मैंने निचोड़ दिया और फिर ये डाल दीजिए। बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए थोड़ी सी, यानी कि हरा धनिया, ज़्यादा मत डालिएगा अभी फ़िलहाल। एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच भुना और फिर दरदरा पिसा हुआ साबुत धनिया। यहाँ पर मैं आठ छोटे चाय के चम्मच भून कर ये बेसन डाल रही हूँ। थोड़ा सा तवे के ऊपर भून लीजिए और फिर डाल दीजिएगा। दो छोटे चाय के चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दीजिए। वैसे आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं स्पाइस कम रखने के लिए। अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैं थोड़ा सा केसरी फूड कलर डालकर मिक्स कर लेती हूँ, आपने नहीं डालना तो मत डालिएगा। इसके बाद खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, इसका मतलब है हरा धनिया, और ये भी डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम आपने जो भी तरीके के शेप देने हैं आपकी कबाबों को, आपने फ्लैट बनाना है तो फ्लैट बनाइए, आपको जो कबाब का शेप देना है वैसा दे सकते हैं। बट मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा तेल ले लीजिए हाथों में सबसे पहले तो, और हाथों को ग्रीस कर लीजिए। एक अच्छा मिक्सचर ले लीजिए चिकन का और इस तरीके से हाथों की मदद से लेके चपटा करते जाइए। ऐसे बीच में से बहुत ही अच्छा चपटा कीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी है ना वो बीच में से फूल जाती है हाँ हमारी कबाब्स, तो उसके वजह से बीच में से अच्छा चपटा कीजिएगा। ये देखिए एक ही तरीके की बनानी है तो ये एक मेजरमेंट ऐसा ही रखिए कि एक आप जो निवाला कैसे लेते हो तो ऐसा एक बड़ा निवाला टाइप लीजिए मिक्सचर का, और इस तरीके से पैटी चपटी बनाते जाइए, स्पेशली बीच में से चपटी बनाएं और इन्हें साइड पर रखते जाएं। इसी तरीके से मैंने सारी पैटीज़ बना ली है, आप देख सकते हैं।
चलिए अब फ्राई कर लेते हैं। एक तवा लीजिए, फास्ट आंच पर चूल्हा चालू कर दीजिए। मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं अगर आपने कुछ दूसरे टाइप के शेप डाले हैं, बनाए हैं तो। चलिए अच्छा गर्म हो जाता है तो चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच। और ये जो पैटी है मैं फिर से थोड़ी सी बीच में से ना इस तरीके से चपटी कर रही हूँ और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर जितने समा पाएँ उतने आपके फ्राई पैन के अंदर डाल दीजिए। दो तीन मिनट तक फ्राई कीजिए। जब दो तीन मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और दो तीन मिनट पलट कर भी फिर से फ्राई कीजिए मीडियम आंच पर। इसी तरीके से उलट पलट करते जाएं और तकरीबन समझिए ना चार पाँच मिनट में तो चिकन की है आराम से गल जाएंगी। दोनों ओर से हल्का कलर चेंज होने लगे और लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर साइड पर रख दीजिए। चार पाँच मिनट में तो आराम से गल जाएगी, चिकन है तो आज आपको चाहिए क्रिस्पी थोड़ा सा तो आप चार पाँच मिनट के बजाय एक मिनट मेरी तरह एक्स्ट्रा रख सकते हैं। मैं ज़्यादा एक आधा एक मिनट रख रही हूँ क्योंकि मुझे हल्के से क्रिस्पी चाहिए ऊपर और नीचे से। अब देखिए क्रिस्पी हो चुके हैं तो इन्हें निकाल कर नितार कर मैं साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से आप बैचेस में फ्राई कर लीजिए। मैंने आधे अभी फ्राई किए हैं और आधे बाद में करूँगी, तो अब मैं इनकी सर्विंग कर लेती हूँ। डिश के अंदर डाल दीजिए सर्विंग डिश के अंदर और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। मैं नींबू साइड पर रख रही हूँ सो that नींबू के रस के साथ निचोड़ के जिसे खाना है वो खा सकते हैं। और हाँ, मैं यहाँ है ना चटनी है ना, वो जो हरी दही वाली चटनी आती है ना, बहुत ही मज़ेदार चटपटी लगती है। वैसे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इसके साथ सर्व कर रही हूँ। तो ये बन गए हमारे बढ़िया सा कच्चे कीमे के चिकन के कबाब। ये देखिए कितने सॉफ्ट और इतने डिलीशियस है और इतने टेस्टी है, मैं आपको बता नहीं सकती। बहुत ही मज़ा आएगा आपको भी बनाकर। अच्छा, इसमें जो भी हरी मिर्चियाँ हैं, लाल मिर्चियाँ और स्पाइस जो है अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा ये वाली recipe के अंदर।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आज की recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक। और फिर हाँ, जल्द से जल्द हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।